इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट करने वाले CMA exam July 23 students को, चाहे आप फाउंडेशन का स्टूडेंट हो, Intermediate या फाइनल का स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स को न्यू प्रॉब्लम आ गया, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। I hope कि इस वीडियो में आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे जिससे आपका डाउट क्लियर होगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले स्टूडेंट्स छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, यूट्यूब पे एकमात्र ऐसा चैनल है जो सीएमए कोर्स के बारे में सबसे पहले आप लोगों को इन्फॉर्म करता है। तो आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीएमए रिलेटेड आपको एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। CMA Foundation Intermediate Final आपको एग्जाम सेंटर पे आपका एडमिट कार्ड और साथ में स्टूडेंट आईडी कार्ड लेकर के जाना पड़ेगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास स्टूडेंट आईडी कार्ड नहीं है, वो लोग कंटिन्यूअस मुझसे पूछ रहे हैं, वो लोग डाउनलोड भी नहीं कर पा रहे हैं। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, आपका एडमिट कार्ड अगर स्टूडेंट्स आईडी कार्ड नहीं है तो इसके जगह पे voter ID card, driving licence, PAN card, Aadhaar card, इन सब में से कोई एक होगा तो चल जाएगा। सबसे पहला काम क्या करोगे, आपके पास एडमिट कार्ड होना चाहिए सीएमए एग्जाम का। और इसके अलावा अगर आपके पास स्टूडेंट आईडी कार्ड है तो ठीक है, नहीं है तो गवर्नमेंट आईडी प्रूफ लेकर के जाओगे, जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID, इन सब में से कोई एक होगा तो चल जाएगा। वैसे CMA Foundation, Intermediate, Final students exam centre पे क्या क्या चीज लेके जाएंगे मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है। स्टूडेंट्स अगर आपको स्टूडेंट आईडी कार्ड डाउनलोड करना है तो स्टूडेंट्स वाला सेक्शन पे क्लिक करना, ICMAI के वेबसाइट पे आकर के। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको चेक करना है ऑनलाइन एडमिशन स्टेटस वाले पे क्लिक करना। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे आप लोग तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं, आपको अपना application number foundation, intermediate, final का, जब आप फाउंडेशन कोर्स में रजिस्ट्रेशन किए होंगे या Intermediate या फाइनल कोर्स में, उस समय आया होगा एप्लीकेशन नंबर, वही एप्लीकेशन नंबर लिखना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। इसके बाद आप लोग स्टूडेंट आईडी कार्ड डाउनलोड कर लोगे। फिर भी स्टूडेंट आईडी कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाओगे तो कोई बात नहीं है, इसके जगह पे कोई भी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, इन सब में से कोई एक लेके चल जाओगे, सिंपल सा बात है। I hope कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। एग्जाम सेंटर पे क्या क्या चीज लेके जाना मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, अगर आप लोग Chartered Studies के यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि आपको सीएमए कोर्स के बारे में सबसे पहले अपडेट मिल सके। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप सारे स्टूडेंट्स को ऑल the best, अच्छे से एग्जाम दीजिएगा, ज़्यादा घबराइएगा नहीं, रिलैक्स होकर के सारे स्टूडेंट्स एग्जाम दीजिए।